अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back my YouTube family. कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, आज मैं आपके साथ फ़्रॉक पे कोट कलर की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करूँगी। ये मैंने पेटी की कटिंग कर ली थी। अब मैं इसके गले की मेज़रमेंट करूँगी। गले की मेज़रमेंट करने के लिए मैंने थ्री इंच ही चौड़ाई रखी है और थ्री इंच ही लंबाई रखी है गले की। अब मैं इसकी मेज़रमेंट करते हुए निशान लगाऊँगी और फिर इसकी कटिंग करूँगी। निशान मैंने लगा लिया है। अब मैं इसकी गुलाई की शेप देते हुए कटिंग करूँगी। अब पेटी के दरमियान से अब कटिंग करूँगी। पेटी के दरमियान से फोल्ड कर लिया था। अब मैं इसकी कटिंग करूँगी। इस तरह ये देखिए कटिंग मैंने कर ली है। अब गले पे लगाने के लिए मैंने चेपी बुकरम लिया है। चेपी बुकरम की चौड़ाई मैंने फोर इंच ली है। और लंबाई मैंने सेवन इंच ली है। अब बुकरम को दरमियान से मैं फ़ोल्ड करके कटिंग करूँगी और कटिंग करके मैंने ये गले के ऊपर लगा लिया है। व्यूवर्स, इसको मैंने एक्स्ट्रा लगाया था, एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लगाया था। अब मैं इसकी गले से एक्स्ट्रा जो चेपी था उसकी कटिंग मैंने कर ली है। अब इसके नीचे मैं कंट्रास्ट कपड़ा लगाऊंगी और इसके ऊपर चेपी बुकरम के ऊपर तकरीबन एक पैर के फासले पे रखते हुए सिलाई लगाऊंगी। अभी मैंने जो नीचे कपड़ा लगाया है इसको एंड तक सिलाई लगाऊंगी और इसी की मैं बटन के लिए प्लेकेट भी बनाऊंगी। अब मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है और जो एक्स्ट्रा चेपी था उसकी कटिंग कर ली है और इसकी अब मैं तुरपाई करूँगी। तुरपाई मैंने कर ली है। ये देखिए व्यूवर्स, इस तरह कुछ इसकी लुक आ रही है। व्यूवर्स, ये फ्रंट साइड है। अब मैं इसको बैक साइड के साथ इसके कंधे की सिलाई लगाऊंगी। व्यूवर्स, जो मेरे चैनल पर न्यू है मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऑल नोटिफिकेशन पे ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो व्यूवर्स, अब मैंने शोल्डर से सिलाई लगा ली है। अब मैं इसकी मेज़रमेंट करूँगी। गले से थ्री इंच में छोड़ते हुए उससे आगे कॉलर की मेज़रमेंट करूँगी। कॉलर की लंबाई मुझे टेन इंच चाहिए। मैंने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है चेपी बुकरम का और चौड़ाई मैंने थ्री इंच ली है। चेपी को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। अब मैं कॉलर की शेप दूंगी।
कॉलर की कटिंग मैंने कर ली है। अब मैं चेपी बुकरम को कपड़े के ऊपर लगाऊंगी। ये देखिए मैंने इस तरह लगा लिया है। अब एक साइड से मैं कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई लगाऊंगी। जिस साइड पे मैंने चेपी बुकरम को थोड़ी सी गुलाई की शेप दी थी उसी साइड पे मैं कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई लगाऊंगी। अब इसके नीचे मैं एक्स्ट्रा कपड़ा रखूंगी और ये तीनों साइड से सिलाई लगाऊंगी। सिलाई मैंने तीनों साइड पे लगा ली है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग करूंगी और छोटे छोटे कट मैंने लगाए हैं। कॉलर को मैंने सीधा कर लिया है। अब मैं कैंची की मदद से कोने इसके सही करूंगी। अब ये जो कपड़ा है इसका सिलाई का मार्जिन छोड़ते हुए कपड़े की कटिंग करें और कॉलर को डबल फोल्ड करते हुए दरमियान में कट का निशान लगाएं और शर्ट के दरमियान में भी निशान लगाएं और इसको बराबर रखते हुए सिलाई लगाएं। कॉलर पे सिलाई मैंने लगा ली है। अब सीधा करते हुए इसको एक पैर का फासला रखते हुए सिलाई लगाएं। ये देखिए कॉलर मैंने बना लिया है। अब मैंने पूरी फ़्रॉक स्टिच कर ली है। ये मैंने बेल्ट बनाया है। बेल्ट की लंबाई मैंने काफ़ी रखी है फ़्रॉक इसकी, क्योंकि मैंने दरमियान में नॉट लगानी थी इसलिए मैंने बेल्ट ज़्यादा ही लिया है। बेल्ट के लिए कपड़ा जो लिया था वो ज़्यादा ही लिया था। अब मैंने बेल्ट लगाने के लिए ये स्ट्रिप बनाई है, फोर स्ट्रिप लगाऊंगी। ये मैं दो साइड पे स्ट्रिप लगाऊंगी, एक एक दरमियान में लगाऊंगी।
स्ट्रिप मैंने लगा ली है। अब मैं बेल्ट को इसके अंदर से गुजारूंगी और फ्रॉक को सीधा करते हुए इसके फ्रंट पे मैंने नॉट लगाई है। व्यूवर्स, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और दुआओं में याद रखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।